कुध्यान व्यसनों में ले जाते हैं, कुध्यान व्यसनों में ले जाते हैं, सुध्यान धर्म ध्यान में ले जाते हैं। चरण मंदिर तक ले जाते हैं और आचरण भगवान तक ले जाते हैं। कुबेर इंद्र, यज्ञ नायक, सौधर्म और चक्रवर्ती भाग्यशाली हैं जिन्हें भगवान के चरणों में अपनी जिज्ञासा रखने का भी अवसर मिलता है। अक्सर कर लोग सोचते हैं कि ध्यान तो मुनि राजों को होता है, और सच्ची बात है। आचार्य देव उमा स्वामी महाराज ने लिखा है, उत्तम संहनन सैकाग्र चिंता निरोध ध्यान मांतर मुहूर्तात्। उत्तम संहनन वालों को ही श्रेष्ठतम ध्यान होता है, अंतर मुहूर्त तक होता है, एकाग्र चिंता निरोध रूप होता है, और उन ध्यानों के बल पर वो श्रेणी आरोहण करके भव पार भी हो जाते हैं। वहां विषय संबर निर्जरा का है, इसलिए वहां पर उत्तम संघनन वालों को ही कहा है ध्यान। लेकिन समान रूप से कहना, जो जो ज्ञान वो वो ध्यान, जो जो ज्ञान वो वो ध्यान, अथवा ज्ञान की स्थिरता का नाम ध्यान। अब किस विषय में आपके ज्ञान की स्थिरता बनी है वो ध्यान उस रूप बन जाएगा। इसलिए आचार्य देव ने फिर वहां पर खुलासा किया कि ध्यान चार प्रकार के। उत्कृष्ट रूप से उत्कृष्ट संगनन वाले ध्यान ध्यावें, सुध्यान ध्यावें तो मोक्ष भी चले जावें, और कुध्यान ध्यावें तो सातवें नरक के भी पात्र बन जाएं। इसलिए वहां ध्यान के चार भेद किए हैं, आर्त, रौद्र, धर्म, सुकलानी। कौन कौन से चार ध्यान? आर्त ध्यान, रौद्र ध्यान। कभी कभी आपने सुना होगा मुनिराज या कोई कोई ऐसे कहते हैं कि श्रावकों को तो ध्यान हो ही नहीं सकता। उसका आशय समझना, होने को तो आर्त ध्यान किसको नहीं हो रहा है? बोलो जी। पशु पंछियों को भी होता है आर्त और रौद्र, रौद्र ध्यान पशु पंछियों को भी हो रहा है। और एक इंद्री, दो इंद्री, तीन इंद्री, चार इंद्री, मन नहीं है तो भी उनके किसी न किसी रूप से ध्यान चल रहा है, आश्रव बंद चल रहा है। और जिसमें पंचेंद्रिय और मन वाले हैं उनके तो आर्त रौद्र स्पष्ट रूप से भी दिखने लगता है।
पंचतंत्र में वो कथा आती है कि एक विद्वान सन्यासी के यहाँ कोई दूसरे सन्यासी आए और ये जो सन्यासी वहाँ रह रहे थे वो इस बात से परेशान थे कि उनकी कुटिया में चूहा आते और उनकी उनकी लंगोटी, उनका सामान, उनका कुछ रखा हुआ धान्य वो सब खा जाते। वो क्या करते कि पोटली में बांध करके खूंटी से लटका देते, तो भी चूहों में एक चूहा ऐसा कि उछल करके और पोटली तक पहुंच जाता और हिरण्यक उसमें नाम आया। जब दूसरा सन्यासी मित्र आया और देखा कि बातें होती रही काफ़ी देर तक, अच्छे सुख दुख की बातें हो रही, तुमने क्या सीखा, तुम क्या ध्यान करते हो, थोड़ी बातें होती रही और फिर विश्राम में चले गए। विश्राम में जाने के बाद भी उसने क्या किया, वहाँ रहने वाले सन्यासी ने एक फटी हुई लकड़ी ली और लेटने के बाद भी, सोने के बाद भी बीच बीच में बजाता रहता। तो नया जो मेहमान आया उसे के लिए जगह नहीं है, यूं नींद नहीं आ रही है और बीच बीच में खटखट की आवाज़ होती है, फटफट की आवाज़ होती है। तो उसने कहा, यार क्या कर रहे हो? उसने बताया कि परेशान हूँ, चूहे आते हैं और लंगोटी काट जाते हैं, धान्य गिरा जाते हैं और मैं बांध करके खूंटी पर भी टांग देता हूँ तो भी। आगत सन्यासी ने कहा कि इतनी ऊंची खूंटी तक कूद जाता है चूहा? उसने कहा बिल्कुल, अगर मैं फटफट फटफट ना करूं और मेरे सोने का आभास हो जाए, चूहे को भी मालूम पड़ता है कि आप सो गए। और सोने के बाद चूहे आते हैं। चोरों को जितना पता होता है चूहों को भी उतना भी पता होता है। इंसानों को जैसे कि अब सो गए तो अब मेरी इसकी आहट बंद होगी और सोया हुआ समझ करके वो आएंगे। और अभी हाल सन्यासी ने कहा कि विश्वास नहीं होता, चार पांच फुट कूदना कठिन काम है, चूहा इतना कैसे कूद सकता। उसने कहा देखिएगा, और खटखट करना बंद कर दिया, सो गए। सो तो नहीं गए, देखने लगे और तभी चूहा आए तो उसमें छोटे छोटे चूहे, बड़े बड़े चूहे, वो कोशिश करते थोड़ा थोड़ा कूदते, लेकिन एक चूहा बहुत तेजी से आया और एक छलांग लगा करके सीधा पोटली पर पहुंच गया। सारे चूहे हैं और सब भाग दौड़ कर रहे हैं, उछल के पाने की कोशिश कर रहे हैं और कोई कोई चूहा पोटली तक पहुंच जाता है।
क्या बात है, दुनिया का यही तो हाल है। अब देख लीजिए, नेताओं को देख लो, अभिनेताओं को देख लो, और जिन्हें विवेक नहीं है ऐसे सेठियों को भी देख लो। एक छलांग में आगत सन्यासी ने कहा गजब की बात है, कुछ ना कोई कारण है। उसने कहा कारण कुछ भी हो लेकिन मैं बहुत परेशान हूं। उसने कहा don't worry, भोर होने दो, अभी अपन मालूम करें कि इसने इतनी बड़ी पोटली काट करके गिरा दी, सामान बिखरा दिया, ये आया किधर से है और जा किधर रहा है। जैसे वह अपने मुंह में कुछ कुछ दबा के जाने लगे तो नज़र रखी और चूहे के पीछे पीछे गए तो मालूम पड़ा कि यहाँ चूहे का बिल है, यहाँ उनका घर है। आकर के दोनों सन्यासी बैठ गए। आए हुए सन्यासी ने कहा कि don't worry, चिंता मत करो, सो जाओ, सुबह तुम्हारी समस्या का समाधान हो जाएगा। कैसे हो जाएगा, मैं बहुत दिनों से परेशान हूँ। बिल्कुल हो जाएगा, देखिएगा। और जैसे ही सुबह हुई उन्होंने कुदाल ली, फावड़ा लिया और खोदना खोदना चालू किया। गड्ढे में खोदते गए, खोदते गए, खोदते गए, तो खोदने के बाद गड्ढे में क्या निकला? Fix deposit. इंसान ही केवल गड्ढे खोद करके नहीं दबाते हैं ज्ञानी, चूहे भी इंसान की पर्याय से ही गए हैं। जो बहुत ज़्यादा लोभ करते रहे हैं ना, मायाचारी करते रहे, वो चूहे की पर्याय में चले गए और उन्हें पता है वो दबाना, दबा दबा के रखना। खोदा तो देखा कि कुछ सोने की गिन्नियाँ निकली, कुछ खाने का सामान निकला, और उन सन्यासियों ने क्या कि वो निकाल लिया सारा का सारा सोना चांदी सिक्के पैसे। बस वो धन पैसा निकाल करके बिल्कुल ऐसे ही छोड़ करके और वापस आ गए। अब फिर शाम हुई, फिर रात हुई, फिर उसने खटखट चालू किया सन्यासी ने। तो इसने कहा कि अब खटखट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसने कहा कि फिर आएगा, फिर सामान बिखरा के जाएगा, कहीं से तो आएगा। उसने कहा नहीं, नहीं आएगा, आएगा भी तो आप उसका खेल देखना। अब की बार जब आया ना, रात हुई, खटखट बंद कर दी। खटखट बंद होने के बाद जब चूहा आया तो उसने एक दो तीन चार कितनी भी छलांग लगाई लेकिन पोटली तक नहीं पहुंच पाया। खटखट करने वाला सन्यासी कहने लगा गजब की बात है, कल तो एक छलांग में पहुंच गया था और आज। आए हुए सन्यासी ने कहा कि ज्ञानी, धन का भी बहुत पावर होती है, धन की शक्ति होती है। इसका धन छीन लिया, इसकी शक्ति खत्म हो गई। एक बार की छलांग में खूंटी पर पहुंचने वाला दस बार कूदने के बाद भी नहीं पहुंचा। दो चीजें देखो, ध्यान। अब उस चूहे को भी ध्यान चल रहा है। कौन सा ध्यान चल रहा था पहले? पहले तो संग्रह करने का ध्यान, परिग्रह का, और परिग्रह नंदी, इष्ट संयोग का, उसे इतना इतना सारा इष्ट संयोग है, उसकी खुशी रूप। फिर क्या हुआ, जब वह धन है तब वो इतना ज्यादा अपने आप को पावरफुल समझ रहा है। कौन? जब तक धन है तब तक चूहा भी अपने आप को शक्तिशाली समझता है जी। समझ में आ रहा ना? और धन चला गया, संसार की यही दशा है। देख लीजिए आप, सादा सा आदमी था, लोगों ने उसे विधायक बना दिया, तो तीर में तुक्का लग गया कि उस पर उस जाति से एक ही विधायक था तो मंत्री बनाना जरूरी था, तो उसी को मंत्री बना दिया। और अब इतना कूदने लगता है वो, और जैसे ही पांच साल बीते, और अगर ये समझ लिया जाए कि सब चीज़ें कूदने के लिए नहीं है, ये जो कुछ भी मिला है इसका सदुपयोग किया जाए, और कूदा जाए तो ऐसा कूदा जाए कि एक बार में ही जीव भव के पार हो जाए। धर्म ध्यान करने के लिए मिला है। अभी उसका रौद्र ध्यान चल रहा था, परिग्रहानंदी, बहुत धन है मेरे पास, और उस कारण से अब जैसे उसका धन लुट गया ना, तो इष्ट का वियोग हो गया। इष्ट था उसको धन सिक्के, अब क्या करेगा, कहाँ पर जाएगा वो बेचने के लिए, खरीदने के लिए, ये तो छोड़िए, लेकिन उसके पास सोना है, उसको इसका बहुत ज़्यादा सुख था, वो सोना गया कि उसका उसको क्लेश हो गया, और इष्ट वियोग नाम का आर्त ध्यान हुआ, इष्ट का वियोग हो गया। अनिष्ट संयोग नाम का आर्त ध्यान हुआ, ये कहाँ से आ गए सन्यासी और क्यों हमारा बिल खोद दिया। परेशान होके आखिर में वह दो चार दिन में तो सब छोड़ करके वहाँ से चले गए, मर गए। ऐसा होता है। अभी एक किस्सा हमने सुना, एक महिला का मोबाइल खो गया, मोबाइल खो गया तो उसने आत्महत्या कर ली। किसने? महिलाएं यूं बहुत शक्तिशाली होती हैं, उसका मना नहीं कर रहे हम, लेकिन अगर मोबाइल भी खो जाए तो ऐसी घटनाएं बन रही हैं।
क्यों? अरे जो भी मामला हो, जो भी कारण हो, खो गया तो खो गया ना। स्थिति ऐसी खतरनाक बन गई कि अगर बच्चा खो जाए तो माँ को उतनी तकलीफ नहीं हो रही है, और मोबाइल खो जाए तो ये रौद्र ध्यान चल रहा है, आर्त ध्यान चल रहा है। इसका मतलब है कि गृहस्थी हो कि पशु पंछी हो, ध्यान सबको किसी ना किसी रूप में चल रहा है। अब श्रावक को कौन सा ध्यान हो सकता है? तो ध्यान हो सकता है श्रावकों को आर्त रौद्र ध्यान तो चल ही रहा होगा। काफी विस्तार से इनकी चर्चा है। इष्ट का वियोग हो जाए तो आर्त ध्यान होता है, अनिष्ट का संयोग हो जाए, कोई गलत व्यक्ति संयोग में पड़ जाए तो उसका आर्त ध्यान होता है। पीड़ा चिंतन, कभी पीड़ा हो जाए, हाथ दुखे, छाती दुखे, पीड़ा हो, उसका चिंतन हो गया, वो भी आर्त ध्यान है। लेकिन उसे धर्म ध्यान में मोड़ा जा सकता है। जो हो रहा सो हो रहा है, अपनी भक्ति में लीन है सौधर्मेंद्र महाराज। तो और एक निदान, हम पूजा करें तो हमें ये मिले, हम भक्ति करें तो हमें ये मिले, ये भी एक आर्त ध्यान ही तो है। अब करो अपना कर्तव्य करो ना, कर्मण्येवाधिकारस्ते, मिलना तो बीज बोओगे तो मिलेगा तो सही, क्यों दुखी हुए जा रहे हो? रौद्र ध्यान, हिंसा नंदी, मृषा नंदी, चौर्या नंदी, परिग्रह संरक्षणा नंदी। बहुत लोग मिलेंगे आपको, हिंसा हो रही है, कत्ल हो रहे हैं और वो खुश होते हैं। हम्म मोगेम्बो खुश हुआ, बोलो, किसी को मार दिया, खत्म कर दिया, फिर क्या हुआ? कहीं आग लग गई, कहीं कत्लेआम हो गया, फिर भी मोगेम्बो। तो जो किसी के कष्ट में, हिंसा में खुश हो रहा है वो कौन है? बोलो। किसी की परेशानियों में अगर कोई खुश हो रहा है तो वो कौन है? बोलो बोलो भाई, मोगेम्बो ही तो हुआ ना। बताइए, हिंसा नंदी, मृषा नंदी, झूठ बोल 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 कर करके और काम करवा लेना, अथवा फिर खुश होना अपने उस पर, या कोई झूठ बोल करके काम कर लेता है तो भाई वो बहुत चालाक है, और उस टाइप की कहानियों में खुश होना रौद्र ध्यान है। झूठ में खुश क्यों हो रहे हो? चोरी में खुश क्यों हो रहे हो? किसी कोई की किसी की चोरी करने की कलाकारी में क्यों खुश हो रहे हो भाई? पता भी नहीं पला बोले और उन्होंने तो पूरा गायब कर दिया, उड़ा दिया। हिंसानंदी, मृषानंदी, चौर्यानंदी, परिग्रह संरक्षणानंदी। आप लोगों को पता भी नहीं पड़ता होगा, और ये रौद्र ध्यान लगभग थोड़े से लोगों को छोड़ के सबको हो रहा होगा। कौन सा? इनको वापस भेज के आओ। हम्म दोनों महाराज वापस जाओ।
पीछे मुड़ जाओ। परिग्रह संरक्षणानंदी, परिग्रह का संरक्षण देख लीजिए, बहुत लोगों को रहता है, कुछ नहीं उपयोग हो पा रहा है, इतना फिक्स्ड डिपॉजिट है हमारे पास, सौ एकड़ जमीन है हमारे पास, इतने बंगलों हैं हमारे पास, आप उनका कर क्या पा रहे हैं? संरक्षण के अलावा क्या कर रहे हैं? चार चौकीदार लगा दिए हैं, चौकीदार को फिक्र नहीं है, फिक्र तो आपको ही है। परिग्रह संरक्षणानंदी, देखो छोटे मोटे रूप में हो तो गृहस्थ के लिए चल भी जाए कि गृहस्थ के पास इतना तो होना चाहिए, लेकिन ऐसा घोर रौद्र ध्यान चलता है परिग्रह संरक्षण का, और उसमें से कभी चोरी हो गई ना तो देख लीजिए आप, हैं इतना इकट्ठा किया था, इतना इकट्ठा किया, और एक बार सी बी आई की, ई डी की, ये बी सी डी, हैं अंग्रेजों ने बंटाधार किया है ना, वो आए होते ना भारतीयों को इंग्लिश सिखाते, और ना ये C B I, E D, ये सब अंग्रेजी के तो अक्षर हैं, नई समस्याएं खड़ी हुई होती। अरे बुजुर्गों ने किया नहीं क्या काम, बड़ी जगह थी तो उन्होंने एक बड़ी सारी नशिया बनवा दी, श्री जी का मंदिर है, समाज व्यवस्था संभालो।